आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे वेस्ट बंगाल और केंद्र की। क्यों आखिरकार वेस्ट बंगाल केंद्र लड़ते रहते हैं? केंद्र कुछ भी बोलता है, ममता बनर्जी, नरेंद्र मोदी इधर बोलेंगे, ममता बनर्जी उधर बोलेंगी। स्कूल की जो स्कीम थी, मैं नाम भूल गया, वो नहीं लॉन्च होने दी। यहां पे सीधा सीधा बोल दिया कि हम बांग्लादेश के रेफ्यूजीज का स्वागत करेंगे अगर वो यहां पे आते हैं। तो ऐसा क्यों है, इतनी कड़वाहट क्यों है हर एक चीज में? मतलब लेफ्ट इधर और इधर राइट, कोई समझौता हमको दिख नहीं रहा है। तो हम इसकी बात करेंगे। टाइम्स ऑफ इंडिया का ये बहुत ही अच्छा आर्टिकल था, मैंने सोचा इसको करते हैं। अच्छा सुनिए, शानदार हमारा यूपीएससी का कोर्स लक्ष्य बैच जो कि दस हजार रुपए का है एक साल की वैलिडिटी के साथ, और जो आंसर राइटिंग कोर्स हमने चलाया है उसकी क्लासेस ऑलरेडी शुरू हो गई, तो उस कोर्स को जरूर अवेल करें, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ओके, तो ये आप देख सकते हैं लोकसभा इलेक्शंस हुए। लोकसभा इलेक्शन में अगेन बंगाल जीता, राइट। जो विधानसभा इलेक्शन हुए उसमें भी ममता बनर्जी ने जीत हासिल की पिछले के पिछले साल। तो एक तरीके से ममता बनर्जी जो हैं उनको हरा नहीं पाए, टीएमसी तृणमूल कांग्रेस जीती है। देखिए पहले मैं आपको एक थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूं। शानदार most intellectual person BC Roy, Bidhan Chandra Roy, doctor, क्या गजब के आदमी, क्या जबरदस्त। ये सेकंड सीएम बने थे। फर्स्ट सीएम कौन थे मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ बंगाल के। 1948 से लेकर 1967 तक इंडियन नेशनल कांग्रेस का रूल था यहां पे। फिर उसके बाद 10 साल तक बांग्ला कांग्रेस आई। 1968 को प्रेसिडेंट रूल लगा, क्योंकि आपको पता है कि वो पूरा नक्सलबारी, वो पूरा मूवमेंट चला। फिर 1977 में सीपीआई कम्युनिस्ट पार्टी और Jyoti Basu, one of the longest serving, वैसे आपको बता दूं कि सब, सबसे लंबे समय तक जो सीएम रहे हैं वो पवन कुमार चामलिंग है सिक्किम के, 24 साल, 23 साल। उसके बाद फिर नवीन पटनायक जो अभी हटे, और अभी तीसरे नंबर पे आपके ज्योति बसु आते हैं जो कि लगभग 23 साल तक 1977 से लेकर 2000 तक सीएम रहे। ज्योति बसु तो पीएम भी हो जाते 1996 का वो क्राइसिस, बट वही है कि वो राजी नहीं हुई पूरी पार्टी, वरना वो पीएम हो जाते, है ना। तो ज्योति बसु जो है वो सीएम रहे कम्युनिस्ट पार्टी के। उसके बाद बुद्धदेव भट्टाचार्य सीएम रहे, अगेन सेम पार्टी 2011 तक। और 2011 में हम ये देखते हैं कि ममता बनर्जी आती हैं, तृणमूल कांग्रेस जो है वो आती है। तो आप एक चीज यहां पे क्लियर है, पहली बात इंडियन नेशनल कांग्रेस नहीं आ पाई अभी तक, मतलब अभी तक आई है, मतलब बहुत टाइम से नहीं आ पाई। साथ ही साथ बीजेपी का यहां कुछ खास दाल गली नहीं है। हिंदी राज्यों में देखोगे तो बीजेपी रूल करती है, बट यहां पे बीजेपी को ना ही सीट मिलती है ना ही सच उस तरीके का सपोर्ट मिलता है। तो ऐसा क्यों है? हिस्ट्री मेरे दोस्त, हिस्ट्री।
केंद्र, और यहाँ पे समझिए कि बीजेपी को भी पता चल गया है कि अगर हमको बंगाल जीतना है तो केंद्र से बिल्कुल अलग होना पड़ेगा, दिल्ली से we have to forsake Delhi. आप समझ सकते हैं ऐसे काम चलेगा नहीं, ये एक पजल है बंगाल। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखो तो it is very very important कि आखिरकार ऐसा है क्यों, ही शी सिचुएशन जो है ये क्यों है, ही सेड she said, उसने कहा ऐसा हुआ। और सबसे बड़ी बात है आज वेस्ट बंगाल में डेट बहुत ज्यादा है। Unfortunately West Bengal is develop नहीं कर रहा है। वेस्ट बंगाल जो है इंडस्ट्रियलाइजेशन वही नहीं है वहां पे। वेस्ट बंगाल कहीं ना कहीं पिछड़ता जा रहा है। बहुत दुख होता है क्योंकि वेस्ट बंगाल से हमारा रिनेसा मूवमेंट, इतना पढ़ा लिखा, इतना इंटेलेक्चुअल राज्य आज पिछड़ रहा है। तो हमको यह समझना पड़ेगा कि हम ऐसा क्या करें वेस्ट बंगाल में कि कमाल हो जाए, जो कि अभी तक नहीं हो रहा है। वेस्ट बंगाल में पॉलिटिक्स रग रग में घुसी है, वहां पे बहुत पॉलिटिक्स है, लोग एक्टिवली पार्ट लेते हैं, इंटेलेक्चुअल लोग हैं, but you have to understand कि कहीं ना कहीं उसका इतिहास मेडाइवल से जाता है और बंगाल का सच मेडाइवल इतिहास रहा नहीं है, रहा है बट उसका अलग रहा है बाकी इंडिया से, समझ रहे हो। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं कि क्या हुआ है, मतलब जो पिछले जो इतिहास की परछाई है वो हमको बंगाल में दिखती है। क्या दिखती है देखिए, तमिलनाडु जो है, तमिलनाडु में बंगाल में कोई सेसेशन मूवमेंट नहीं चला है। तमिलनाडु में सेसेशन मूवमेंट चला था, भारत में कई जगह सेसेशन मूवमेंट चला है। जम्मू एंड कश्मीर में तो अभी तक भाई जब से 270 हटा, 370 हटा, तब चीजें नॉर्मल ही। नॉर्थ ईस्ट में सेसेशन मूवमेंट चले हैं, तमिलनाडु में चला है द्रविडियन, एक पूरा की काट के अलग करो, हुआ है ये। बंगाल में ऐसा कुछ नहीं हुआ, नक्सल प्रॉब्लम रही है बट ऐसा सेसेशन मूवमेंट नहीं चला है, ठीक है ना। बंगाल का इतिहास धर्म जोड़ता है, शक्तिज्म, दुर्गा फेस्टिवल, जो नवदुर्गा फेस्टिवल है वो अभी भी बंगाल में सबसे बड़ा है, है ना। वहां पे भी भजन गाए जाते हैं। रामकृष्ण परमहंस, दक्षिणेश्वर मंदिर, one of the most important शक्तिपीठ, कहां पे? मां काली की पूजा कहां पे? कलकत्ता में, है ना। शाक्त परंपरा है, आ, वो बंगाल में बहुत ज्यादा पूजा जाता है वहां पे, राइट। हिंदू प्रेयर्स जो है वहां पे की, तो एक तरीके से आप समझिए कि जैसे तमिलनाडु में कुछ जगह रावण की पूजा की जाती है, यस, वो रावण को विलन नहीं मानते, बट बंगाल में ऐसा नहीं है। तो ऐसा क्यों है? क्योंकि मेडाइवल हीरोज हमको बंगाल में नहीं मिलते, हमको राजेंद्र चोला नहीं मिलते जो तमिल या पूरे साउथ इंडिया के हीरो रहे हैं, है ना, जिन्होंने इंडोनेशिया तक जीत लिया, सबको जीत लिया। हमको महाराणा प्रताप नहीं मिलते है ना, जिन्होंने पूरे चित्तौड़ को एक कर दिया। हमको छत्रपति शिवाजी नहीं मिलते। महाराष्ट्र, ये जितने भी आप देख सकते हो यहां पे इतिहास गवर्न करता है, मेडाइवल हीरोज हैं ये सब। महाराजा रंजीत सिंह नहीं मिलते पंजाब, राइट। तो एक तरीके से हमको मेडाइवल वॉरियर किंग्स बंगाल में मिलते ही नहीं। और मैंने, मैं जब इतिहास पढ़ाता हूं तो मैंने आपको एक चीज हमेशा बताई है कि बंगाल और बिहार को कॉन्कर करना बड़ी टेढ़ी खीर साबित हुई है। ये इतना आसान नहीं रहा है, स्पेशली बंगाल को। भाई 1342 में बंगाल सल्तनत दिल्ली से हट गया, उसने आजादी ले ली। तो हमको बंगाल में हमको मॉडर्न हीरोज देखने को मिले हैं, मेडाइवल हीरोज यहां पे नहीं है। मॉडर्न हीरोज कौन से हैं? जैसे जो रिनेसा पीरियड चला वो बंगाल से ही चला, राजा राम मोहन रॉय, ब्रह्मो समाज, 1828 सती प्रथा को खत्म किया, the unsung hero of India, मतलब द अनसंग क्या, द सुपर हीरो, अनसंग क्यों बोल रहा हूं मैं, super hero of India Dwarkanath Tagore. Bengal से जितने भी इंटेलेक्चुअल्स, रविंद्रनाथ टैगोर, स्वामी विवेकानंद, रामकृष्ण परमहंस, औरबिंदो, श्री औरबिंदो की, अरे उनको पढ़िए दिमाग, औरबिंद, श्री औरबिंदो से ज्यादा कौन स्पिरिचुअल है? सुभाष चंद्र बोस, जो पूरा का पूरा प्रेसिडेंसी कॉलेज, सुभाष चंद्र बोस इंक्लूडिंग, कहते थे कि औरबिंदो आएंगे, उनको भगवान की उपाधि दे दी गई थी कि उनके पास दैवी शक्ति है। सुभाष चंद्र बोस है ना, ऐसे बहुत, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, तो देयर आर मेनी जो मॉडर्न हीरोज हमको देखने को मिलते हैं। स्वामी विवेकानंद ने तो जो शिकागो में अठारह सौ तिरानवे में वर्ल्ड कांग्रेस हुई, हिंदुइज्म का परचम लहरा दिया, लहरा दिया उन्होंने, लेकिन वो फालतू चीजों के खिलाफ थे। रविंद्रनाथ टैगोर भारत का सबसे इंटेलेक्चुअल आदमी, सबसे इंटेलेक्चुअल इंसान, इतने टैलेंटेड थे, इतने टैलेंटेड थे कि क्या बताया गुरुदेव। और बंगला, बांग्लादेश में देखिए उस समय तो सब एक ही था, तो सब कुछ ठीक था। बांग्लादेश में भी उनका भाई नेशनल एंथम उनका किसने लिखा है? तो बंगाली जो हैं दे आर वो they are more accepting classes, ठीक है ना, और प्री मॉडर्न सेंटिमेंट्स हैं ही नहीं जो कि बाकी, बाकी राज्यों में आपको देखने को मिलते हैं। That is free. Vivekananda ने कास्ट को अटैक किया। अब कास्ट एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया साउथ में भी, नॉर्थ में भी, लेकिन बंगाल में जितने भी रिफॉर्मर्स आए उन्होंने इसको अटैक किया। वेदांत को उन्होंने बताया कि वेदांत पढ़िए, है ना। उन्होंने भगवा पहना, लेकिन वो भगवा अलग था। It was much like Tagore, जो बताते थे कि भाई हर एक रिलीजन की, भाई रामकृष्ण परमहंस क्रिश्चियनिटी को बहुत ज्यादा, मतलब जीसस की टीचिंग से बहुत ज्यादा इंस्पायर्ड थे, राइट। तो इतने महान महान लोग हुए हैं बंगाल में।
अब फिर बंगाली लैंग्वेज की आ जाओ। अब जैसे तमिल, संस्कृत पे एक डिबेट रहती है कि तमिल ज्यादा पुरानी कि संस्कृत ज्यादा पुरानी है। बंगाली बहुत पुरानी लैंग्वेज नहीं है, बंगाली एक कंटेम्प्रेरी लैंग्वेज है, भारत की सबसे मीठी लैंग्वेज है, लेकिन बहुत पुरानी नहीं है। इसका इतिहास ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा पुराना है, ठीक है ना। कल्चरल रिसेंसी जो है, it is a blessing Bengal politics. और आपको पता है कि जो लैंग्वेज होती है ना, it is very very important. Language जो है ना, भाषा जो है वो पूरे भारत को जोड़ती है। भाषा और धर्म और क्रिकेट। अब देखिए भाषा, भारत में बहुत सारी अलग-अलग भाषाएं हैं। आ, आप हर भाषा सीख जाए, तमिल सीखिए आप, तमिलनाडु में तमिल में बात करिए कितना अच्छा। कोई फॉरेनर अगर हिंदी में बात करता है उनको कितना अच्छा लगता है। तो भाषा इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट भाई। बांग्लादेश जो टूटा है वो भाषा ही के आधार पर तो टूटा है। उर्दू पूरे बंगा-, बांग्लादेश पे थोप दी थी तो वो अलग हो गया, ये चीज है। तो एक तरीके से ये, और फिर एक एंटी ब्राह्मण कास्ट मूवमेंट कभी बंगाल में रहा ही नहीं है ना, क्योंकि यहां पे चौथी कास्ट है नहीं, तीन ही कास्ट नहीं है बंगाल में। एक तो रही है ब्राह्मण्स, ज्यादातर जो पॉलिटिशियंस आए दे वर आल्सो ब्राह्मण्स, कायस्थ और वैद्य जो आयुर्वेद, ये तीन कास्ट का बोलबाला रहा है, आप समझ रहे हो, स्पेशली ब्राह्मण्स। अब क्या हुआ कि और जगहों पे ये पूरा मूवमेंट चला कास्ट को लेके, बट बंगाल में नहीं चला। तो कैसे आप target, how will you, it is very difficult to pin a target, इतना आसान नहीं है। बहुत सारे वोट इस पे मांगे जाते हैं, लेकिन आप बंगाल में कैसे? तो एक तरीके से जो बाकी भारत का इतिहास रहा है, बंगाल का इतिहास उससे अलग है। और इसीलिए जो केंद्र में राजनीति होती है बंगाल में वो नहीं चलेगा। बंगाल में अलग तरीके की पॉलिटिक्स है, समझ रहे हैं भाई। ज्योति बसु ने ठीक है, लेकिन वो गरीबों के मसीहा माने जाते हैं आज भी। इंडस्ट्री नहीं आई, कम्युनिज्म कैपिटलिज्म के तो खिलाफ है, कैसे आ सकती है? हालांकि इसका खामियाजा बंगाल को भुगतना पड़ा, नो डाउट, बट जमीन बहुत लोगों के पास रही। कोलकाता को आज भी सिटी ऑफ जॉय बोला जाता है, खुशियों का शहर है, कोई दुखी नहीं है वहां पे। तो ये चीज है। अब भद्र लोग की भी बात करते हैं, ठीक है ना, यानी कि एक तरीके से जो जेंटिल फोक है, है ना, भद्र लोग। तो यार बात यही है कि बंगाल का इतिहास काफी ज्यादा अलग रहा है। अब आ जाए ट्वेंटी सेंचुरी, देखो बंगाल की जो आज की पॉलिटिकल कॉन्ट्रेनेस है वो पहले से ही सुभाष चंद्र बोस को साइडलाइन करके जवाहरलाल नेहरू को बनाया गया। सुभाष चंद्र बोस, हर कोई यही कह रहा था भाई, अट्ठारह में इलेक्शन जीत भी गए थे वो कांग्रेस का, उन्नीस सौ उनतालीस में गांधी जी के कहने पे वो हट गए और जवाहरलाल नेहरू को मेन लीडर बनाया गया। वैसे तो सुभाष चंद्र बोस ने ही गांधी जी को फादर ऑफ नेशन का खिताब दिया था, बट सुभाष चंद्र बोस की जो आइडियोलॉजी थी वो बिल्कुल अलग थी, बंगाल की आइडियोलॉजी एकदम वही है। तो एक तरीके से इसकी वजह से भी दुश्मनी कहीं ना कहीं दिखाई देती, दुश्मनी तो नहीं बट हाँ एक थोड़ी सी खटास जो है इस तरीके से दिखाई देती है।
राइट। पार्टीशन के दौरान जब पाकिस्तान से ट्रेन आई, 1947 की बात है, जब बंटवारा हुआ तो बंटवारा किसका हुआ? बंगाल का बंटवारा हुआ, ईस्ट पाकिस्तान वेस्ट, ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट बंगाल, और उधर पंजाब का बंटवारा हो गया, है ना। पाकिस्तान में आज भी सबसे ज्यादा किसको हैसियत दी जाती है, किसको पंजाबियों को दिया जाता है। लाहौर कैपिटल है वहां के पंजाब की, है ना। तो अब जब ट्रेन आई चिटगोंग मेल, तो क्या थी, पूरी ट्रेन में हिंदुओं की लाशें थी, दंगे हुए। फिर यहां से भी जो ट्रेन गई तो उसमें भी हमने मारना शुरू किया, है ना, जो कि सही नहीं, बहुत गलत है। 70% रिफ्यूजीज जो है वो कलकत्ता में आ गए। अब पंजाब में, पंजाब में जो रिफ्यूजीज आए उस समय तो दिक्कत हुई, लेकिन बाद में बेटर हो गए। क्यों? क्योंकि पंजाब के पास जमीन थी। बहुत सारे पाकिस्तानी जो हैं, मतलब बहुत सारे जो वहां के मुस्लिम्स हैं, वो वहां पे जमीन छोड़ के गए थे, तो बहुत जमीन थी पंजाब के पास, जिसकी वजह से पंजाब को बहुत ज्यादा फायदा मिला। बंगाल के पास ऐसा कुछ नहीं था, समझ रहे हैं। बंगाल के पास बंगाली रिफ्यूजीज जो है वो स्टेशन पे ही रह रहे हैं, वो रोड्स पे रह रहे हैं। 1947 में उनकी हालत बहुत खराब। उसके बाद 1950 में ढाका, सिलहेट, नोआखोली, बारिसाल और बांग्लादेश में दंगे होंगे। जब भी बांग्लादेश में प्रॉब्लम होगी वहां के रिफ्यूजीज यहां पे आएंगे। अब देखिए, मैं फिर से बता रहा हूं, अपनापन है वहां पे, भले ही बांग्लादेश एक अलग देश है, लेकिन भाई एक लोग वही हैं, लोग वही हैं, कुछ उधर चले गए कुछ इधर आ गए, खाली बॉर्डर उनको सेपरेट करता है, लैंग्वेज वही है, वही सब कुछ वही है, तो एक तरीके से अपनापन दिखता है। 1981 देखो, 1971 में वॉर होता है, 1981 लगभग 80 लाख के करीब जो है वो रिफ्यूजीज यहां पे आ गए, तो, तो बहुत ही ज्यादा रहा ये। अब यहां पे दिल्ली जो है वो मस्त, उसने हाथ खींचे। बंगाल को इस बात पे कभी सपोर्ट नहीं किया दिल्ली ने, कितने रिफ्यूजी यहां पे काम कर रहे हैं, कभी ध्यान नहीं दिया। जो बीसी रॉय 1950 में, मतलब 1948 में जो चीफ मिनिस्टर बने, अब यहां पे नेहरू ने यह बोला कि ये जो रिफ्यूजीज आए हैं आप इनको वापस भेजिए पाकिस्तान में। और ज्यादा यहां पे मतलब एक तरीके से जो पार्टी, हर पार्टी में बंगाली हिंदू की बात होने लगी कि यहां पे जो बंगाली मुस्लिम है आप इनको बाहर भेजिए, आप ईस्ट पाकिस्तान में, बट बीसी रॉय ने मना कर दिया, बल्कि ऐसे ये तो गलत हो जाएगा। और ये जो स्टैंड है इसको मार्क्सिज्म से लेना ही नहीं था, क्योंकि भाई कम्युनिज्म मार्क्सिज्म बहुत ज्यादा चलता है बंगाल में, बट बेसिकली यहां तो ये लेफ्ट से ऊपर, ये लेफ्ट है ही नहीं, ये अलग चीज है। तो यहां पे आइडियोलॉजी की भी टसल नहीं है। अब फिर क्या हुआ, एंटी दिल्ली सेंटिमेंट्स और ज्यादा। तो मैंने क्या बताया कि जब भी रिफ्यूजीज आए हैं दिल्ली का स्टैंड रहा है कि इनको बाहर भेजो, ठीक है ना, तो इसीलिए एक थोड़ा सा एंटी दिल्ली सेंटिमेंट वहां पे डेवलप हुआ। सुभाष चंद्र बोस को वही साइडलाइन करना, इनसेंसिटिविटी जो ईस्ट पाकिस्तान से रिफ्यूजीज आए थे, एंटी दिल्ली सेंटिमेंट्स जो है वो बने। तो बहुत सारे जो बंगाली सावंत पोएट बहुत सारे थे, तो अब उनका ईस्ट पाकिस्तान में काफी डीप रूट था। मैंने वही बताया ना, बांग्लादेश खाली बॉर्डर से ही अलग हुआ है, कितने एक ही है वो, एक ही था वो, बट वही 1947 में वो अलग हो गया।
तो जब ऐसी चीज होती है ना भाई, घर है, घर का बंटवारा हो गया, बट एक समय तो आप क्या पता उसी उस साइड, घर के उस साइड पैदा हुए हो, है ना, घर के उस साइड पैदा हुए, खेले हो, बड़े हुए हो, दोस्त हैं आपके, तो ये रहता है। अब एकदम से घर वाले बोल दे नहीं, उससे कोई मतलब नहीं है, तो दिमाग नहीं खराब होगा। यही हुआ भारत के साथ। दिल्ली बोल रहा है, दिल्ली वो मालिक है, बोला कि कोई मतलब नहीं है, तो यहाँ पे बंगाली सेंटिमेंट्स जो हैं वो दिल्ली के खिलाफ धीमे धीमे होने लगे। और इसीलिए जो केंद्र में सरकार रही है वो बंगाल में कभी आ ही नहीं पाई। कांग्रेस नहीं आ पाई 1967 के बाद, बीजेपी तो भूल ही जाइए, ये चीज है। तो अब यहां पे कोई भी नहीं चाहता कि मतलब हम इतने सारे लोगों को बाहर भेज दें। 1959 में बंगाल ने फूड शॉर्टेजेस जो है वो देखी। उस समय ज्योति बसु ने बहुत बड़ा मूवमेंट चलाया, तभी तो 1977 में ज्योति बसु 23 साल तक सरकार चला गए, क्योंकि हालात बहुत खराब हो गई थी भाई। बीसी रॉय के जाने के बाद हालात बहुत खराब हो गई। फेमाइन रेसिस्टेंस कमेटी बनाई यहाँ पे, ठीक है ना, कि भैया you know ये तो बड़ी दिक्कत हो जाएगी। अब अगेन जो बंगाल का इतना बड़ा क्राइसिस था, it was abandoned by Delhi. एक ऐसे ही और बड़ा फेमाइन आया था 1943 से लेकर 46 तक, तीन साल, जिसमें लाखों बंगाली जो हैं वो मर गए थे, करोड़ों बंगाली। वो विंस्टन चर्चिल ने क्रिएट किया था। अगेन उस समय भी केंद्र ने कोई विंस्टन चर्चिल ने बोला बाहर में जाओ। विंस्टन चर्चिल का फेमस बयान कि जब सुअर की तरह बच्चे पैदा करोगे तो यही होगा, है ना। और 1959 में जब यहां पे इतना बड़ा नहीं बोला कि हमको कोई लेना देना नहीं, तो जितने कम्युनिस्ट थे अब उन्होंने क्या किया, बहुत रिलीफ वर्क का काम किया। जो दो कम्युनिस्टों ने काम, कमिटीज बनाई, काम किया, उसका इनको फायदा मिला 1977 में। लोगों ने भर भर के वोट दिया, लोगों ने बोला कि हमारे ऊपर दिल्ली ध्यान ही नहीं दे रहा है। और यहां से मतलब आजादी के बाद से रिफ्ट जो है एक तरीके से शुरू हो गई, समझ रहे हो। तो ये चीज है और वो अभी तक चल रहा है। आगे देखते हैं, अब इस समय टीएमसी है, तृणमूल कांग्रेस है, अगेन सेम चीज। ममता बनर्जी को भी पता है कि अगर हमने नरेंद्र मोदी का साथ दिया या दिल्ली का साथ दिया टू बी प्रिसाइज, तो हमको वोट नहीं मिलने वाले हैं, तो हमको इनके खिलाफ जाना ही पड़ेगा। बट यहां पे हमको समझना है, इट्स नॉट अबाउट वोट या इट्स नॉट अबाउट कि किसको क्या है, इट्स अबाउट लोग, पब्लिक, इट्स अबाउट पब्लिक। आज बंगाल में रिफॉर्मेशन की दोबारा से जरूरत है, है ना। शाहजहां शेख जैसे लोग बच जाते हैं, तो आज बंगाल में लिटरली एक रिफॉर्म की जरूरत है और उसमें लोगों को समझना चाहिए। बंगाल में बहुत पॉलिटिकल हिंसा है, बहुत दिक्कतें हैं, बंगाल इतना डेवलप्ड नहीं है, वहां पे इंडस्ट्रीज नहीं है, कॉलेजेस हैं बहुत बहुत अच्छे कॉलेजेस नहीं है बंगाल में। चार पांच कॉलेजेस को छोड़ दे तो वर्ल्ड क्लास कॉलेजेस बहुत पढ़े लिखे हैं बंगाली, बट आज वहां पे हमको एक डेवलपमेंट करने की जरूरत है। लोगों को सोचना पड़ेगा कि कौन सा आदमी, अब वो कोई भी हो, कम्युनिस्ट हो, चाहे चाहे बीजेपी हो, चाहे तृणमूल कांग्रेस हो, चाहे कांग्रेस हो, नो कोई भी हो, बट एक विजनरी सोच के साथ किसी को आना पड़ेगा ताकि हम बंगाल को सबसे ऊपर पहुंचा पाए। तो ये लेक्चर था, आई होप आपको समझ में आया होगा। अच्छा आर्टिकल था टाइम्स ऑफ इंडिया का, मुझे लगा आपके साथ शेयर करना चाहिए। Thank you so much.